Welcome प्यारे स्टूडेंट्स, आज का आपका टॉपिक है वीड मैनेजमेंट, खरपतवार प्रबंधन। खरपतवार प्रबंधन जैसे हम लोग फसलों पढ़ते हैं उसी तरीके से वीड मैनेजमेंट की बात करते हैं, खरपतवार नियंत्रण की बात करते हैं। बेटा आप लोग जानते हैं कि क्रॉप क्या होता है, फसल किसे कहते हैं। जो पौधे मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं उन्हें हम फसल कहते हैं, और जो पौधे फसलों से प्रतियोगिता करते हैं, उनसे प्रतिस्पर्धा करते हैं, उन्हीं को हम वीड कहते हैं, खरपतवार कहते हैं। खरपतवार शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम जेथ्रो टुल नामक वैज्ञानिक ने 1731 के अनुसार आप कह सकते हैं कि खरपतवार वह अवांछित पौधा है जो किसी भी स्थान पर बिना उगाए ही उग जाता है और लाभ की अपेक्षा हानि अधिक करता है, उसी को हम खरपतवार कहते हैं, उसी को हम वीड कहते हैं, उसी को खरपतवार कहते हैं। ऐसा पौधा जो बिना बोए उग जाए और हमारी मुख्य फसल को प्रभावित करता है, उसी को हम खरपतवार कहते हैं। और दूसरे शब्दों में कहें तो अवांछित स्थान पर उगे हुए पौधों को खरपतवार कहते हैं। खरपतवार एक अवांछित पौधा है, कह सकते हैं कि खरपतवार एक अलाभकारी पौधा है। खरपतवार बिना बोए उगाता है और या फसलों को या फसलों से प्रतियोगिता करता है, उसे ही हम खरपतवार कहते हैं। कई सारा इसका परिभाषा आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं बेटा, और आप लोग अंत तक इस वीडियो में बने रहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है आपका। अगर आप चैनल पर नए हों तो आप चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लें और अपने यार दोस्त तक आज का एक क्लास ज़रूर शेयर करें। देखिए बेटा, यहाँ पर है कि वीड क्या होता है, तो weed is a plant growing where is it is not wanted या वीड is. अब यहाँ पर पौधे अलग-अलग जो बिना बोए उगाते हैं और अनडिजायरेबल या अनवांटेड प्लांट के रूप में होते हैं। ये क्या होते हैं, प्लेस, ये प्लांट आउट ऑफ प्लेस, मतलब, आ, जिस स्थान से मतलब नीचे आउट ऑफ प्लेस पर ही ये उगाते हैं।
तो इस तरीके से कह सकते हैं इस प्रकार का एक नेक्रोसिस प्लांट होता है, हानिकारक पौधा होता है जो हमारी मुख्य फसलों को प्रभावित करता रहता है। अगर हम देखें कि लॉसेस इन एग्रीकल्चर, तो प्रमुख तौर पर अगर total annual losses of agriculture produce में अगर देखें तो वीड से अकेले 45% लॉस वीड से ही होता है, इंसेक्ट से 30%, डिजीज से 20%, अदर पेस्ट वगैरह से भी इसमें 5% तो इससे भी लॉस होता है। तो आप प्रमुख कर सकते हैं, आप प्रमुख रूप से कह सकते हैं कि एग्रीकल्चर में लॉस करने के लिए मीन्स वीड का एक प्रमुख स्थान है जो हमारी फसलों से प्रतियोगिता करके और उसको हानिकारक प्रभाव पैदा करता है। अगला आप देखें बेटा यहाँ पर तो प्रॉब्लम ड्यू टू वीड्स, इसकी समस्याएँ क्या हैं? तो एक तो न्यूट्रिएंट लॉसेस। आप जानते हैं कि जैसे मान लीजिए एक निश्चित एरिया है और इस निश्चित एरिया में आपके 100 प्लांट हैं या 10 प्लांट है, 20 प्लांट है, कुछ भी है, और आप उसकी लाइफ साइकिल कंप्लीट करने के लिए आप न्यूट्रिएंट देते हैं। क्या करते हैं बेटा? न्यूट्रिएंट देते हैं, आप पोषक तत्व देते हैं, लेकिन उसी एरिया में वीड के भी प्लांट, उसी एरिया में वीड के भी प्लांट उग जाते हैं और जो हम न्यूट्रिएंट अपने मुख्य फसल के लिए दिए हैं वो सब वीड ले लेते हैं। इससे आप कह सकते हैं कि हमारे उस सॉइल से न्यूट्रिएंट लॉस हो जाता है, जिससे प्रभावित। वही चीज़ देखेंगे कि वाटर लॉसेस, वाटर लॉसेस ज़्यादातर वाटर को क्या करेगा, वीड एब्जॉर्ब कर लेगा और वाटर जल्दी सॉइल से मतलब कह सकते हैं सॉइल ड्राई हो जाएगी। इस प्रकार से हमारे मुख्य प्लांट को नहीं मिल सकता। उसके बाद में लाइट के लिए भी प्रकाश, पौधा अगर बिल्कुल ओपन है तो इसको अच्छे तरीके से प्रकाश मिल रहा है तो अपना भोजन बनाता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि पौधा छोटा ही, मेन, मेन फसल छोटा रह जाता है और वीड के जो प्लांट्स होते हैं वो बड़े हो जाते हैं, तो इनके ऊपर प्रकाश पड़ता है और इस पर प्रकाश जो मुख्य फसल है नहीं पड़ पाता है। इसकी वजह से भी हमारे पौधे छोटे ही रह जाते हैं। स्पेस का कंपटीशन, तो स्पेस का भी कंपटीशन होता है यहाँ पर। अब हर फसल की एक निश्चित दूरी है, उस पर बोया जाए। जैसे मान लीजिए कि आपका गेहूं की वीट की फसल तो लगभग 20 से 22 सेंटीमीटर की दूरी पर रो टू रो होना चाहिए और उसी के बीच में अब अगर ढेर सारे खरपतवार के पौधे भी उगा उग जाते हैं तो ऐसे में स्पेसिंग का प्रॉब्लम हो जाता है, वहाँ पर स्थान की समस्या हो जाती है। इंसेक्ट एंड डिजीज़, ये वीड्स के प्लांट्स क्या करते हैं कि बहुत सारे इंसेक्ट और डिजीज़ को भी न्योता दे देते हैं, उनको भी बुला लेते हैं, मतलब वो भी इनके ऊपर आकर के आश्रित हो जाते हैं, तो ये भी एक समस्या हो जाती है। अगला है इंक्रीजिंग कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन। तो जो वीड उग गया है उसको हटाने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए हमको फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल, मैकेनिकल सभी प्रकार के वहाँ पर प्रयोग करते हैं। इससे जो हमारा कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन है, कॉस्ट ऑफ कल्टीवेशन बढ़ जाता है। अगला क्या है कि लो क्वांटिटी क्रॉप, वहाँ पर जो फसल की आप कह सकते हैं कि गुणवत्ता है, उसकी क्वालिटी है, तो वो भी क्या होती है, लो क्वालिटी ऑफ क्रॉप, उसकी क्वालिटी गड़बड़ हो जाती है। अब जैसे कोई भी फसल है, अब उसमें अगर वीड के सीड भी आ जाते हैं उसके साथ, तो उस फसल की क्वालिटी प्रमुख तौर पर ख़राब हो जाती है। तो इस प्रकार से आप कह सकते हैं ये इसका एलोपैथिक इफेक्ट होता है कि बहुत सारे वीड के प्लांट ऐसे होते हैं कि जो विषैला तत्व छोड़ते हैं और हमारी मुख्य फसलें भी उससे प्रभावित होती हैं। अगला यहाँ पर बेटा होता है कि principle of weed management. Weed management के सिद्धांत कौन कौन से सिद्धांत हैं, किस सिद्धांत पर यहाँ पर करना चाहिए। तो पहला तो होता है कि प्रिवेंशन, मतलब एक ऐसा कोई उपाय करें, एक ऐसा कोई करें कि जिससे वीड के सीड वो हमारे फसल तक, हमारे फील्ड तक पहुँचे नहीं ना पाए, वो फील्ड तक क्या हो, पहुँचने ही ना पाए, वहाँ तक वो जा ही ना पाए, एक ऐसा करना चाहिए। या ऐसा यहाँ पर अगर नहीं होता है तो उसका प्रबंध करना चाहिए, अगर पहुँच भी गए तो उसका प्रबंध करना चाहिए कि वो कह सकते हैं कि बिल्कुल रिड्यूस हो, कम ही रहें, या तो फिर आपको क्या करना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए। अब कंट्रोल अगर ज़्यादा प्रभाव हो गया है तो फिर आपको क्या करना है, वहाँ पर कंट्रोल करके और वीड को हटाना है। तो यहाँ पर देखते हैं कि पहला बेटा कि प्रिवेंशन यहाँ पर क्या है, इसके बारे में देखते हैं। तो it is a long term of planning so that so that the weeds could be यहाँ पर कंट्रोल्ड। यहाँ पर क्या करेंगे, अगर आपको यह मेथड अपनाना है तो पहले से प्री प्लानिंग करना होगा। प्री प्लानिंग करके, जैसे अब आप टिलेज करने जा रहे हैं तो टिलेज हो सकता है कि एक ही इम्प्लीमेंट से कई खेतों में कर रहे हों, तो हो सकता है ये आपका फील्ड है, अब यहाँ पे टिलेज किए, यहाँ से यहाँ पर आकर के जुताई करने लगे, तो हो सकता है कि उस टिलेज यंत्र के साथ कुछ वीड के सीड इसमें पहुँच जाएं या बहुत सारे सीड आप आज के समय देख रहे हो, बहुत हर क्षेत्रों में नए नए खरपतवार दिखाई दे रहे हैं। तो नए नए खरपतवार दिखाई दे रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि सीड के साथ भी आ जाते हैं, वीड के सीड कुछ जो हमारा क्रॉप सीड है उसके साथ भी आ जाते हैं, कुछ पक्षियों के माध्यम से, हवा के माध्यम से इस प्रकार से आ जाते हैं। तो ऐसी कुछ हम प्रक्रिया करते हैं कि जिससे हमारे खेत में वीड के सीड पहुँचने ही ना पाएँ, उनका कह सकते हैं कि आप कह सकते हैं उनका वहाँ तक आगमन ही ना होने पाए। अगला देखते हैं कि रेडिएशन में इसमें क्या होता है कि आइडियल वीड कंट्रोल, यहाँ पर क्या करते हैं कि आप वीड को जो उसका एक कह सकते हैं वीड का स्पीसीज़ है या उसका जो वेजिटेटिव पार्ट है उसको क्या करेंगे हम किल करते जाएंगे कि जिससे उसका प्रोपागेशन ना हो, उसका वृद्धि ना हो सके और वो हमारे मुख्य फसलों को प्रभावित ना कर सके। इस चीज़ को भी हम ध्यान में लाते हैं। आगे देखते हैं बेटा कि कंट्रोल किस तरीके से आप कंट्रोल, जब कंट्रोल करते हैं, जब हमारे पहुंच से कह सकते हैं कि वो दूर हो जाए, ज़्यादा उसका इफेक्ट दिखने लगे, तो हम क्या करते हैं उसका कंट्रोल, कंट्रोल को हिंदी में क्या बोलते हैं, नियंत्रण। क्या करते हैं, नियंत्रण। तो यहाँ पर कंट्रोल मेथड is weed, इसमें किल्ड बट their growth severely, यहाँ पर क्या क्या कैसे कैसे कंट्रोल करेंगे, तो कंट्रोल करने के मेथड्स क्या हैं। यहाँ पर कंट्रोल करने के मेथड जैसे कल्चरल या फिजिकल, केमिकल, बायोलॉजिकल, अलग-अलग मेथड हैं और उन सभी मेथड्स के द्वारा क्या करेंगे, वीड को कंट्रोल करेंगे। उसके बाद मेथड ऑफ वीड कंट्रोल, अब यहाँ पर इसका एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज दोनों चीज़ हो सकता है, इसका एडवांटेज भी हो सकता है और डिसएडवांटेज भी हो सकता है कि कैसे वीड को आप यहाँ पर कंट्रोल करेंगे। अगर आप देखें कि कंपोनेंट ऑफ कंट्रोल, कंट्रोल करने के लिए क्या, एक तो केमिकल मेथड कि सीधा आप रसायनों को घोल करके और अपने क्रॉप में प्रयोग कर देते हैं, तो इस प्रकार से ये केमिकल मेथड होता है। केमिकल में भी बेटा अलग-अलग आता है, जैसे एक तो होता है प्री इमरजेंस दवा। अब प्री इमरजेंस जो केमिकल्स होता है कि हम फसल बो रहे हैं, मतलब फसल के क्रॉप के जर्मिनेशन के पहले ही हम वीड का प्रयोग, वीडिसाइड का प्रयोग कर दें, जिससे कोई भी वीड ग्रो ही ना कर पाए। या तो होता है पोस्ट इमरजेंस, जब वीड जर्मिनेट कर गया है तब वहाँ पर हम अगर केमिकल का हम छिड़काव करते हैं तो ऐसे में वो पोस्ट इमरजेंस में आता है। अगला होता है कल्चरल मेथड। कल्चरल मेथड में जैसे हम क्या करते हैं, होइंग करते हैं या कुदाल फावड़ा के साथ हम खरपतवार का एक दो बार गुड़ाई करके और उससे भी खरपतवार को नष्ट कर देते हैं, या फिर यहाँ पर कल्टीवेटर या जो छोटे छोटे होइंग या खुरपी की सहायता से भी खरपतवार को निकाल लेते हैं। तो ये सब बेटा कल्चरल मेथड में आता है। अगला होता है बायोलॉजिकल मेथड। बायोलॉजिकल में जैसे बहुत सारे ऐसे इंसेक्ट भी होते हैं जो खरपतवार को खाकर नष्ट कर देते हैं, या बहुत सारे बायो एजेंट हैं, ये भी खरपतवार को खा करके नष्ट करते हैं। इस प्रकार से अलग अलग मेथड आता है। तो देखते हैं बेटा कि मैकेनिकल में क्या क्या आता है। यांत्रिक विधि के द्वारा हम कैसे खरपतवार का नियंत्रण करते हैं। यांत्रिक विधि में तो एक तो आता है टिलेज के द्वारा, टिलेज की क्रिया करके और आप नष्ट कर देते हैं भूपरिष्करण क्रिया करके। तो टिलेज के द्वारा जैसे खरपतवार का बीज जर्मिनेट हुआ, जैसे जर्मिनेट हुआ, जुताई करके उसको डिसअटैचमेंट में सॉइल से उसका अटैचमेंट ख़त्म कर दिए, सूख जाएगा। होइंग कर देते हैं, जो उसमें हैंड हो के सहायता से खड़ी फसल के बीज से भी खरपतवार को हटा देते हैं। हैंड वीडिंग मीन्स जो आप बड़ा बड़ा खरपतवार आपको दिखता है उसको हाथ से उखाड़ कर आप फेंक देते हैं। डिगिंग मतलब खाई खोद कर भी, या आपका स्टेल के मतलब या मोइंग उसकी कटाई करके, अब देखते हो कि जो बहुत ज़्यादा बड़ा खरपतवार हो जाता है तो कटाई करके भी उसको हटिया ख़त्म कर दिया जाता है। या बर्निंग, कहीं अगर सूख गया है तो उसको पूर्णतया उस पर कुछ सूखा खरपतवार रख करके उसको जला देते हैं। इस प्रकार से भी समाप्त हो जाता है। फ्लडिंग, पूरे क्षेत्र में, पूरे फील्ड में, से मान लीजिए आपका फील्ड है, पूरे फील्ड में क्या करेंगे, पानी भर देते हैं और ऐसी स्थिति में भी उसमें खरपतवार एनारोबिक कंडीशन हो करके और वो सारे के सारे खरपतवार वहाँ से समाप्त हो जाते हैं। ये भी एक मेथड इसका है। अगला बेटा यहाँ पर आता है कि कल्चरल मेथड में, या इसी को हम बोल सकते हैं एग्रोनॉमिकल मेथड भी कह सकते हैं। एक तो होता है फील्ड प्रिपरेशन। जब आप कोई फसल लगाने जाते हैं, जैसे सपोज करिए कि आप पैडी की क्रॉप लिए हैं, पैडी के बाद आप उसमें वीट लेना चाहते हैं, तो पैडी के साथ कुछ ना कुछ तो खरपतवार रहे होंगे। आप उनको अच्छे तरीके से समाप्त करके, खेत की तैयारी करके, उनको हटा करके तभी तो हम गेहूं की बुआई करेंगे। तो इस तरीके से उनको पूर्णतया समाप्त कर देते हैं। या समर टिलेज, जैसे मान लीजिए कि वो वीट का हार्वेस्टिंग हो गया है और उस टाइम खेत खाली है, तो ऐसे में आप क्या करेंगे कि दो से तीन या तीन से चार बार, दो तीन बार कह सकते हैं कि खेत की गहरी जुताई करेंगे, जिससे जो भी खरपतवार के जड़ या अन्य भाग हैं वो मृदा के ऊपर आ करके और वहाँ से नष्ट हो जाएंगे। ये भी प्रक्रिया करते हैं।
या फिर होता है कि मेंटेनेंस ऑफ प्लांट पॉपुलेशन, जो प्लांट का पॉपुलेशन है उसको भी मेंटेन रखते हैं, उसको भी देखते हैं। इरिगेशन एंड ड्रेनेज, इसका भी उत्तम व्यवस्था रखते हैं। जैसे मान लीजिए कि हमारी फसल है दूर दूर पर अगर है तो हम क्या करें, अगर प्लांटेशन कोई क्रॉप लगा रहे हैं तो थाला विधि के द्वारा सिंचाई कर लें, और ये एरिया हमारे यहाँ पर अगर वाटर नहीं रहेगा तो इसमें अन्य वीड भी डेवलप नहीं कर पाएंगे। तो ऐसा कुछ मेथड अपनाना चाहिए कि जिससे खरपतवार कम हो जाए। या फिर क्रॉप रोटेशन, जैसे कुछ विशेष खरपतवार होते हैं जो मुख्य फसलों के साथ ही उगते हैं, तो अगर हम क्रॉप रोटेशन अपना देते हैं तो वो खरपतवार नष्ट हो जाएंगे। जैसे सपोज करिए कि गेहूं के साथ गेहूं का मामा, गेहूं की फसल लगाएं तो गेहूं के साथ गेहूं का मामा हो रहा है, तो हम अब ऐसा करें कि अगले सीज़न में उस फील्ड में गेहूं ना लगा करके उसमें चना, मसूर या उड़द या कोई भी अन्य क्रॉप उस सीज़न का लगा दें। तो अगर दो तीन साल तक हम उसमें रोटेशन अपनाते हैं तो उससे रिलेटेड जो खरपतवार हैं वो उसमें नहीं जमते हैं, उनका प्रभाव कम हो जाता है। या ग्रोइंग वहाँ पर इंटरक्रॉप, आप क्या करें कि इंटरक्रॉपिंग मतलब आप निश्चित दूरी पर फसलों को लगाएं, और अगर आप निश्चित दूरी निश्चित लाइनों में फसलों को लगाते हैं तो ऐसे में आसानी से निकाई गुड़ाई की जा सकती है और इस प्रकार से भी वीड को आप नष्ट कर देंगे। अगला होता है बेटा मल्चिंग। जैसे आप नर्सरी वगैरह डाल रहे हैं या नर्सरी या एरिया कम है तो ऊपर क्या करते हैं हम मल्चिंग कर देते हैं। यहाँ पर आजकल देखते हो कि प्लास्टिक मल्चिंग बहुत ज़्यादा हो रहा है बेटा, प्लास्टिक मल्चिंग ज़्यादा होता है। ऐसे राइट मतलब मेड़ बना करके और उसके ऊपर प्लास्टिक का मल्चिंग कर देते हैं, बीच बीच में स्पेस करके उसमें फिर वीड सीड को डाल देते हैं। जैसे आप देखते हो कद्दू, लौकी, कद्दू, ये सब फसलों को बीच बीच में दूरी दूरी पर लगाना होता है तो उसको काट करके लगा देते हैं। और ऐसा जब हमारा सरफेस खाली नहीं रहेगा, मल्चिंग रहेगा, तो ऐसे में खरपतवार वहाँ पर डेवलप नहीं हो पाते हैं। तो ये चीज़ वैरायटीज़ का भी ध्यान रखते हैं कि ऐसा एक वैरायटी ऐसी फसल लगाएं कि जिन फाउलिंग ना हो। जैसे आप मेज़ लगाते हो तो मेज़ क्या एक फाउलिंग क्रॉप है, और ऐसे में क्या होता है कि उसका स्पेसिंग ज़्यादा होता है, ऐसे में खरपतवार को वृद्धि करने के लिए ज़्यादा होता है। यह अगला होता है बेटा इंटरकल्चर। इंटरकल्चर करके भी और फसलों से जो भी खरपतवार को हटा सकते हैं, ये भी एक पॉइंट होता है। अगला होता है बेटा केमिकल्स। तो केमिकल का भी प्रयोग कर लेते हैं। तो chemical that are used kill the plant और वीड आजकल हर्बिसाइड। इसको क्या बोलते हैं बेटा, इस आर कॉल्ड हर्बिसाइड, मतलब जो हर्ब्स को नष्ट करने वाला या किलर जो केमिकल होता है उसी को हम हर्बिसाइड कहते हैं। एक तो होता है प्री इमरजेंस, मैंने भी आपको बताया प्री इमरजेंस।
मतलब जो वीड के सीड या फसल के सीड कुछ भी हो, उनके जर्मिनेशन के पहले ही अगर प्रयोग कर दिया जाता है तो उसी को क्या बोलते हैं, प्री इमरजेंस। प्री मतलब पहले, सीड है, सीड को मतलब या फसल की बुआई या उसके जर्मिनेशन के पहले ही आप दवा का प्रयोग कर दिए तो ये आपका प्री इमरजेंस। प्री इमरजेंस के लिए सबसे अच्छे दवा मानी जाती है पेंडिमेथिलिन, इसके लिए बहुत ही अच्छा है। अगला इस पर है कि जैसे post emergence, post emergence mean seed का जर्मिनेशन हो चुका है और वीड वो अपना वेजिटेटिव डेवलपमेंट कर रहा है, और ऐसे समय में जब हम दवा का उपयोग करते हैं तो होता है आपका जैसे एट्राजिन टू फोर ये सब किस में आता है, ये सब टोटल पोस्ट इमरजेंस के अंतर्गत आता है। अगला होता है बेटा कि बायोलॉजिकल कंट्रोल। तो बायोलॉज यहाँ पर देखते हैं कि बायोलॉजिकल कंट्रोल, बायोलॉजिकल कंट्रोल में भी इसमें आ जाता है, बायोलॉजिकल कंट्रोल भी इसके अंतर्गत आता है। जैसे बायोलॉजिकल कंट्रोल में अगर आप देखेंगे तो यूज़ ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म, जैसे इंसेक्ट के द्वारा, और बहुत सारे ऐसे इंसेक्ट होते हैं जो खरपतवारों को, या डिजीज ऑर्गेनिज्म, तो ये सब भी होते हैं, या हर्बेसियस फिश भी होते हैं, बहुत सारे ऐसे मछली भी होती है जो खरपतवारों को भी खाती हैं। ये सब करके और आप बायोलॉजिकल या पार्थेनियम बीटल्स होता है जो फीड करके और खरपतवारों को भी खा लेता है। तो इस तरीके से जो क्रिया अपनाते हैं ये सब बायोलॉजिकल कंट्रोल के अंतर्गत आता है। अगला देखते हैं बेटा क्लासिफिकेशन, कि इसका क्लासिफिकेशन क्या है। तो क्लासिफिकेशन अलग-अलग तरीके से है, जैसे बेस्ड ऑन सीजन, तो आप जानते हैं खरीफ सीजन और रबी सीजन। रबी सीजन जैसे जब हम सोइंग अक्टूबर नवंबर में किया जाता है तो ये आपका क्या हो जाता है, रबी सीजन। खरीफ का जो सोइंग किया जाता है वो जून से लेकर के जुलाई तक, मतलब आप कह सकते हैं कि जून से लेकर के और सितंबर तक का जो समय एक खरीफ का, और फिर अक्टूबर से लेकर के जो मार्च तक का जो पूरा समय होता है ये रबी सीज़न का होता है। और इसमें जो खरपतवार फसलों के साथ उगते हैं तो उनको कहते हैं। कुछ खरपतवार ऐसे होते हैं कि जो बहुवर्षीय होते हैं, जैसे जो खरपतवार बहुवर्षीय हैं वो रबी सीजन और खरीफ सीजन दोनों में उगते हैं। फिर अगला होता है कि जैसे अब एक एक खरपतवार का नाम भी अगर आप देख लें कौन कौन से खरपतवार ज़्यादातर जैसे भी खरीफ सीजन है तो खरीफ सीजन में भी एक वर्षीय और बहुवर्षीय दोनों प्रकार के खरपतवार इसमें उगते हैं। जैसे सबसे पहला है कि बारू, तो इसका ये भी एक खरीफ सीजन का प्रमुख खरपतवार के रूप में माना जाता है। या जैसे इसमें भकरा एक अलग अलग यहाँ पर कह सकते हैं कि अलग अलग खरपतवार इसमें प्रमुख तौर पर आते हैं। या जैसे यहाँ पर है कि चौलाई, ये भी एक खरपतवार के रूप में इसको साग बनाकर भी लोग खाते हैं, लेकिन एक खरपतवार के रूप में ही ये रहता है, जो खरीफ सीजन में ही प्रमुख तौर पर उगता है। और इस तरीके से जैसे हज़ार दानी, एक हज़ार दाना भी इसमें आता है, ये भी प्रमुख तौर पर खरीफ सीजन का ही क्रॉप है, ये भी इसी के अंतर्गत आता है। तो इस तरीके से अनेक प्रकार के खरपतवार इसके अंतर्गत ये सब बेटा इसी में आते हैं। चाहे जैसे जंगली पालक है या आपका विल्ट जूट है, जो जंगली जूट है, ये भी इसी के अंतर्गत आता है। तो इसी तरीके से यह टंडाला है, जो अलग अलग खरपतवारों के रूप में मीन्स जो खरीफ सीजन के रूप में इसको आप मान सकते हैं। और ऐसे आपका जो श्यामा ग्रास है या आपका यहाँ पर नारो बूटी के रूप में इसको माना जाता है। तो इस तरीके से अलग अलग खरपतवार या सैंजी है, ये भी एक प्रमुख खरपतवार है। सब खरीफ सीजन के रूप में भी ये आपका प्रमुख खरीफ सीजन के ही खरपतवार के रूप में इसको माना जाता है। आगे देखते हैं बेटा रबी सीजन कि रबी सीजन में कौन कौन से खरपतवार आते हैं। वैसे खरीफ खरीफ से सीजन में प्रमुख तौर पे खरपतवार आपको दिखाई दिखाई दे दिया, जैसे सामा, धुनिया, कोदो, मकरा और बनरा, बनरी, जंगली या वहाँ पर गाजर घास या जंगली घास, ये सब इसके अंतर्गत प्रमुख तौर पर आते हैं। रबी सीजन के प्रमुख तौर खरपतवार की अगर आप बात करते हैं तो जैसे जंगली जई, नीली घास, गेहूं का मामा, ये सब इसके अंतर्गत ज़्यादा आते हैं, जो प्रमुख तौर पर आप कह सकते हैं कि रबी सीजन में खरपतवार आते हैं। जैसे आप लोग देखे होंगे सत्यानाशी, ये भी रबी रबी सीजन का एक बहुत ही पोली जिसको नाम से जानते हैं, ये भी एक बहुत प्रमुख खरपतवार है। या जो जंगली जई होता है, जिसको हम बिल्ड ओट्स के नाम से भी जान सकते हैं, ये भी प्रमुख खरपतवार है। या यहाँ पर बथुआ आप लोग जानते होंगे कि रबी सीजन में, खासकर इस सीजन में लोग साग बनाकर बहुत खाते हैं, लेकिन ये भी बहुत खतरनाक खरपतवार होता है। ऐसे करू और यहाँ पर जंगली चौलाई, इस प्रकार से अनेक खरपतवार जो रबी सीजन के रूप में यहाँ पर हमारी मुख्य फसलों को प्रभावित करते हैं।
या अलग अलग खरपतवार जो प्रमुख तौर पर ये फसलों को प्रभावित कर रही हैं। तो इस प्रकार से आपको बेटा एक महत्वपूर्ण क्लास है, इसको आप लोग देख लीजिएगा। इसमें और सारे जैसे क्रॉप वीड कंपटीशन क्या है, किन फसलों से कितना लॉस होता है और इसका डिसिमिनेशन कैसे होता है, इस तरीके से पूरा क्लासिफिकेशन और सारे मेथड्स के बारे में जैसे आपको मैंने तीनों बताया है, इसके मेथड्स के बारे में भी आप लोग अच्छे तरीके से देख लीजिएगा और उसको भी आप अच्छे ढंग से पढ़ लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।